NewsClick की तरफ से आप सबका खबरची भाषा के साथ मीडिया पर खरी खरी कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत है। मेरा नाम है भाषा और इस कार्यक्रम के लिए मैं हूँ खबरची। खबरची यानी जो खबर ले और खबर दे, और खबर देने वाली मीडिया की भी खबर ले। इस पर अपना अंदाज भी है खरा खरा hard hitting style।
We are against the death penalty. They pick up these politically correct causes.
इसलिए उनको इमरजेंसी याद आ रही है।
हिंसा भड़काने के लिए आपको जिम्मेदार ठहराते हैं।
वाह Modi जी वाह, वाह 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 Modi.
इस कार्यक्रम में हम पड़ताल करते हैं कुछ मुद्दों पर मीडिया की खामोशी की, या फिर किस तरह से कौन सी खबर मीडिया में किस तरह से पेश की गई और ऐसा क्यों कर किया गया। खबरों की राजनीति, पॉलिटिक्स ऑफ न्यूज़ पर बातें खरी खरी, और ऐसा करना इस दौर में बेहद ज़रूरी है क्योंकि Godi Media के ज़रिए बनाई जा रही एक छद्म आभासी दुनिया फील गुड अच्छे दिनों के विज्ञापन के ज़रिए खेले जा रहे हैं बड़े बड़े खेल। आज के इस कार्यक्रम में सबसे पहले चलते हैं Cobra Post के एक अहम खुलासे के बारे में बात करने के लिए। बहुत ज़रूरी स्टिंग ऑपरेशन। पच्चीस मई को Cobra Post ने देश के करीब दो दर्जन से ज़्यादा मीडिया संस्थानों पर किए गए स्टिंग ऑपरेशन एक सौ छत्तीस का पार्ट टू जारी किया। एक सौ छत्तीस इसलिए रखा गया क्योंकि भारत में मीडिया की जो स्वतंत्रता है उसकी इंटरनेशनल रैंकिंग में हमारा स्थान एक सौ छत्तीस आया था। इसमें पुष्प शर्मा आचार्य अटल बनकर तमाम मीडिया संस्थानों के पास गए, लोगों से बातचीत की और सीधे सीधे अपने एजेंडे को रखा और कहा कि वे पैसे के बदले Hindutva का एजेंडा किस तरह से चला सकते हैं।
हमारा शब्द तरफ से वो Hindutva शब्द होता है because we are born and brought up with Hindutva ideology. आपकी तरफ से वो स्पिरिचुअल वर्ड आ जाएगा ऑन पेपर्स।
हाँ।
आप आध्यात्म चलाइए and we are smart enough to translate into votes and take the political dividends out of it.
हम्म। Right.
ठीक है, so there is no nowhere we are not going to cross Lakshman Rekhas.
हाँ, so as long as we maintain that, then it's fine. मतलब।
यह है देश के सबसे बड़े अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया का कहना। इस स्टिंग ऑपरेशन पार्ट टू में Times of India, Hindustan Times, India Today, Zee News, Network eighteen, Star India, A B P, Lokmat, Andhra Jyoti, New Indian Express, Paytm, Radio One, Swaraj Express जैसे तमाम और संस्थानों तक Cobra Post का यह एक्सपोजे पहुंचा।
और आप सोच ही सकते हैं कि इस पर हमारे मीडिया ने क्या किया। टाइम्स now की नविका कुमार ने तो हद ही कर दी। उन्होंने तो अपने पूरे ग्रुप को बचाने के लिए इस स्टिंग ऑपरेशन को करने वाले वरिष्ठ पत्रकार पुष्प शर्मा पर ही व्यक्तिगत हमला बोल दिया और ट्विटर पर कैसे कैसे उन्होंने शब्द इस्तेमाल कीजिए आप खुद देखें। Dainik Bhaskar तो अदालत की शरण में ही चला गया, यानी इस तरह से उसने एक तरह से घोषित कर दिया कि जो स्टिंग ऑपरेशन Cobra Post ने किया है उसमें कुछ तो दम है, तभी तो उनको रुकवाने के लिए अदालत जाना पड़ा। और मेरे ख्याल से यह भारतीय मीडिया के लिए बेहद शर्मनाक दिन था जब अदालत से इसका स्टे लिया गया और स्टे लेने के बाद भी Cobra Post ने ये साहस दिखाया कि वो तमाम जो स्टिंग ऑपरेशन के वीडियोस थे उसे जारी कर दिया। इससे पता चलता है कि पैसे का खेल करके किस तरह से एजेंडा सेटिंग, ध्रुवीकरण, सांप्रदायिक हिंसा और नफरत का खेल खेला जा रहा है। अब दूसरी तरह से अभियान ये चलना चाहिए, इन तमाम जगहों पर पड़ताल ये होनी चाहिए कि इन्होंने पिछले दिनों जो बहुत इंपॉर्टेंट खबरें, बहुत ज़रूरी खबरें थीं, उनमें जो मोड़ तोड़ की, उसके पीछे आखिर क्या खेल था। हालांकि एक राहत की खबर भी है इस स्टिंग ऑपरेशन में। इस स्टिंग ऑपरेशन में वर्तमान और दैनिक संवाद दोनों ही जो बांग्ला के अखबार हैं, उन्होंने खुलकर कहा कि वह इस हिंदुत्ववादी प्रचार में शामिल नहीं होंगे और उनका यह इनकार बहुत बड़ा है। एक बात और साफ है कि Hindutva का एजेंडा चलाने के लिए जो मीडिया तैयार है, क्या वह किसी और धार्मिक एजेंडे को भी इसी तरह से चलाएगा? क्या अगर पैसा मिले तो दूसरे धर्म के लिए भी इसी तरह का ध्रुवीकरण करेगा भारतीय मीडिया? शायद नहीं। और उसकी भी जवाब इस स्टिंग ऑपरेशन में मौजूद हैं। यहाँ मालिक खुद खुलेआम बोलते हैं कि हम तो इस धारा में विश्वास ही करते हैं, हम तो पहले से ही ये काम कर रहे हैं और इसलिए हमें इसको इस काम को करने के लिए ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। यानी वैचारिक रूप से भारतीय मीडिया के जो बड़े बड़े संस्थान हैं वह किस तरह से अपना एक साइड ले चुके हैं, एक विचारधारा के साथ जुड़े हुए हैं, इसका खुलासा Cobra Post का यह स्टिंग ऑपरेशन करता है। उत्तर प्रदेश में कैराना उपचुनाव के लिए मतदान से ठीक एक दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने दिल्ली से बागपत तक का रोड शो किया।
आइए देखिए किस तरह से ये महज आठ किलोमीटर की जो सड़क बनी थी, बयासी किलोमीटर का जो पूरा प्रोजेक्ट है उसमें सिर्फ, ध्यान दीजिए, सिर्फ आठ किलोमीटर की जो सड़क बनी थी उसका उद्घाटन करने देश के प्रधानमंत्री उतरे और अपने पूरे कारवां के साथ उतरे, और उसे मीडिया ने किस तरह से दिखाया, वो भी खास ऐसे दिन जिस दिन चुनाव प्रचार नहीं कर सकते। उस दिन कैराना से महज कुछ किलोमीटर दूर प्रधानमंत्री इस आठ किलोमीटर के लिए एक भव्य दिव्य रैली करते हैं, चुनावी वादे करते हैं और मीडिया घराने में से कोई एक सवाल नहीं उठाता सिवा एक दो के। इंडियन एक्सप्रेस ने ज़रूर अगले दिन अपनी हेडिंग में खेल किया और ये सवाल पूछा कि आखिर मतदान से ठीक एक दिन पहले क्यों कर प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने यह रैली की। लेकिन आप देखिए कि हर जगह पूरे मीडिया में शोर था कि किस तरह से प्रधानमंत्री बाहर निकले हैं, खुली जीप में जा रहे हैं, किन सवालों को एड्रेस कर रहे हैं। चुनावी मकसद कहीं किसी रिपोर्टर को नहीं दिखा। तमिलनाडु के तूतीकोरिन में वेदांता के स्टरलाइट प्लांट से हो रहे प्रदूषण के खिलाफ चल रहे संघर्ष पर पुलिस ने निशाना साध कर गोलियां चलाई, जिसमें तेरह लोगों की मौतें हुईं। आंदोलन के लीडरों के माथे पर गोली लगी। किस तरह से मीडिया एक जायज लोकतांत्रिक आंदोलन को, एक उग्र आंदोलन, एक अराजक आंदोलन, एक ऐसा आंदोलन जिसमें लोग हिंसा पे उतारू हैं, ये सारी चीज़ें दिखा सकता है, बात कर सकता है। और असलियत कि चुन चुन कर निशाना साध की गोली मारी जा रही थी, जितने लोग मारे गए सबको गोलियां सीने से ऊपर लगी, कईयों को माथे पे लगी, पंद्रह सोलह साल की बच्ची के मुंह पे गोली लगी। इन तमाम चीज़ों पर बातचीत करने के बजाय मीडिया के लिए यह उग्र प्रदर्शन था, यह अराजक तत्वों का घुसना था। और फिर एक दिन खबर चलाने के बाद इस पूरे मामले को किस तरह से रफा दफा किया गया, और उसको रफा दफा करने के लिए आ गया विराट कोहली का fitness challenge।
Sir, I accept your challenge. So here's my favorite core workout. Okay, let's go. One.
प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने एक शब्द, एक शब्द ध्यान दीजिए, कहीं मीडिया में इस दुर्घटना के बारे में नहीं बोला, इन मौतों के बारे में नहीं बोला, लेकिन सारा का सारा मामला डाइवर्ट हो गया, बदल गया फिटनेस चैलेंज में, और मीडिया में भरमार आ गई। तमाम मंत्री से लेके संतरी अपने अपने वीडियो डालने लग गए कि कितने वह फिट हैं, और फिट है तो हिट है इंडिया, और इंडिया यानी क्या और क्या और क्या।
और इसके बाद देखिए होता क्या है कि जब तमाम दबाव में तमिलनाडु सरकार यह घोषणा करती है कि इस प्लांट को वो बंद करेगी, तो खबर क्या आती है कि इससे देश को कितना नुकसान होगा। वह खबर ये बनती है कि चालीस फीसदी जो देश का कॉपर है वह इस प्लांट से आता है और इस पे कितना नुकसान हो जाएगा, कितने लोग बेरोजगार हो जाएंगे। यहाँ भी कोई इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म या बड़ा एक रिपोर्ट आपको नहीं दिखाई देगा जो ये बात करेगा कि कितने हज़ारों लोग, उनकी ज़िंदगियाँ यह प्लांट बर्बाद कर रहा था, उनके लिए सांस लेना कितना मुश्किल हो गया था। इस तरह से एजेंडे को बदलकर दूसरा एजेंडा सेट करना और एक प्लांट को बंद होने पर यह बताना कि यह विकास के खिलाफ बात हो रही है, ये सब कुछ हमारे आपके मीडिया में हो रहा है। अब चलते हैं मीडिया पे खरी खरी में इतना ही। अगले हफ्ते फिर बात करेंगे कुछ चुभते हुए सवालों पर मीडिया की पड़ताल के साथ। शुक्रिया।